ये है project Elixir official update Android 13 के सपोर्ट के साथ हमारे Poco F3 और Mi 11x device के लिए, जिसे फ़िलहाल मैं वन डे से यूज कर रहा हूँ। और क्या कुछ यहाँ पे आपको चेंज डिफरेंट देखने को मिलता है और परफॉर्मेंस क्या निकल के आता है वो तो मैं आपको बता ही दूंगा, साथ साथ इसका इंस्टॉलेशन गाइड भी आपको पता चल जाएगा। और अगर आपको रेगुलर custom ROM का अपडेट चाहिए तो मैं इसका डिवाइस का रोम रिव्यू अपने सेकंड चैनल पर भी लेके आ रहा हूँ, तो उसे भी Subscribe कर लेना ताकि आपको कोई भी रोम का रिव्यू मिस ना हो। सबसे पहले आप देखो ये सेटिंग में जो ऊपर टॉप पे सेटिंग दिखाई देता है उसका फॉन्ट थोड़ा डिफरेंट आ गया है। यहाँ पे सर्च के अंदर लिखा हुआ है what are you looking for, तो वो सर्च कर सकते हो। टॉप पे आपको प्रोफाइल देखने को मिलेगा। यहाँ पे कैटेगरी थोड़ी सी डिफरेंट बढ़ गई है हमारे सेटिंग की, जो कि देख के मुझे काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगा, जो कि एक्स ड्रॉइड जैसा यहाँ पे ये दिखाई देता है काफ़ी हद तक। यहाँ पे अबाउट में आपको Mi 11x दिखाई देता है जो कि मेरा डिवाइस है, और अबाउट फ़ोन का जो फॉन्ट है वो भी थोड़ा डिफरेंट यूज किया गया है। Android 13 का यहाँ पे आपको लुक देखने को मिल जाता है, जो कि ये ऑफिशियल सपोर्ट है, बट ये स्टेबल नहीं है, अभी बीटा फेज में है। जहाँ पे टाइप करने के बाद आपको Android 13 का लोगो वगैरह पर हो जाएगा। 5 अगस्त का सिक्योरिटी पैच है और इसका जो वर्जन है वो है 3.0। और यहाँ पे आपको डिवाइस Poco F3 भी देखने को मिलता है। नो कर्नल यूज किया गया है और 3 सितंबर का यहाँ पे लेटेस्ट बिल्ड डेट वगैरह है, जो कि काफ़ी सही है। सिस्टम के अंदर आपको देखने को मिलता है जेस्चर्स, जहाँ पे वही सारे ऑप्शंस दिए गए जिसमें कुछ भी खास एक्स्ट्रा मुझे देखने को नहीं मिला है। बाकी यहाँ पे मल्टीपल यूजर अकाउंट के अंदर आपको पता ही है, Android 13 में मैंने आपको कई बार बता दिया है कि आप यहाँ पे भाई फोटोज वगैरह लगा सकते हो या कलर प्रोफाइल वगैरह जो यूज कर सकते हो वो देखने को मिलेगा। पर ऐप लैंग्वेज सपोर्ट का भी यहाँ पे फीचर्स मिल जाता है, लेकिन अभी ये कुछ एप्लीकेशन को सपोर्ट करता है, सभी एप्लीकेशन को सपोर्ट नहीं करता है। उसके बाद यहाँ पे आइकन देखोगे हल्का फुल्का मॉडिफाई देखने को मिलता है, जैसे एक्सेसिबिलिटी है, सेफ्टी है, यहाँ पे डिजिटल वेलबींग और सिस्टम वगैरह। तो ये लुक मुझे थोड़ा अच्छा लगा। उसके बाद आपको मिलता है सिक्योरिटी, जहाँ पे अभी तक फेस अनलॉक ऐड नहीं किया गया और डिवाइस इंक्रिप्टेड रहता है। फिंगरप्रिंट हमारा काम कर रहा है और स्क्रैम्बल लेआउट का भी ऑप्शन यहाँ पे आपको देखने को मिलता है, जो कि सेफ्टी के लिए सही है। उसके बाद यहाँ पे आपको देखने को मिलता है साउंड प्रोफाइल, जहाँ पे मी साउंड इफेक्ट्स भी ऐड कर दिया गया है, जो कि काफ़ी मज़ेदार बात है कि भाई पहले अपडेट में ही ऐड किया गया। क्लियर स्पीकर भी आपको यहाँ पे देखने को मिलता है, बाकी वही नॉर्मल से आपको साउंड्स के कंट्रोल देखने को मिल जाएंगे, जो कि आप यूज कर पाओगे। बैटरी जितना मैंने यूज किया उसके हिसाब से मुझे ठीक लग रहा है, और ये प्रोफाइल कितना बूस्ट कर पाता है वो भी आपको पता चल जाएगा। और Android 13 की वजह से आप देख सकते हो किस तरीके से यहाँ पे जो चेंज करने का लुक आपको दिखाई देता है। वॉलपेपर के अंदर इतने सारे ऑप्शन दिखाई देते हैं, बट इसे अगर सेलेक्ट करोगे तो जो Android 13 और 12 का वॉलपेपर प्रीव्यू है वो दिखाई देगा थीम वाला, जहाँ पे इसका लुक थोड़ा डिफरेंट है और पिक्सल के कई सारे वॉलपेपर्स आपको यहाँ पे मिल जाते हैं।
बाकी यहाँ पे आइकन और ग्रिड वगैरह है जो यूज कर पाओगे। और बाकी यहाँ पे एक वॉलपेपर से कई सारे कलर पिक करने के आपको ऑप्शंस देखने को मिलते हैं, जो कि 13 का फीचर्स है। और एक चीज़ आप नोटिस करोगे, जब मैं इसे ओपन करके ऊपर स्लाइड करता हूँ तो ऊपर जाकर फिर से ये नीचे आता है। तो ऐसा कई जगह पे आपको नोटिस होता है। कभी कभी स्टार्टिंग में आप जब फ्लैश करोगे तो जब भी आप कोई सेटिंग ओपन करोगे ना तो हल्का सा अटक के ओपन होता है, हर जगह ये फर्स्ट टाइम होता है, लेकिन लॉन्गर यूज करने के बाद ये स्मूथ हो जाता है और स्टेबल हो जाता है काफ़ी हद तक, उसके बाद सही लगता है। यहाँ पे इसका खुद का कस्टमाइजेशन जो कि आप देख सकते हो किस तरीके से आपको नया लुक देखने को मिलता है, जो कि पसंद आया। यहाँ पे आपको इनके बारे में कुछ डिटेल्स एक्स्ट्रा मिल जाएंगे डेवलपर्स मेंटेनर का। यहाँ पे आपको डोनेट्स से रिलेटेड ऑप्शन मिलता है और थीम के अंदर अभी ज़्यादा कुछ ऐड नहीं किया गया, जहाँ पे बस सिग्नल आइकन का ही ऑप्शन है, बाकी अदर ऑप्शन शायद आ जाएगा क्योंकि ये पहला अपडेट है 13 का। उसके बाद यहाँ पे लॉक स्क्रीन पे double tap to sleep, media cover art वगैरह देखने को मिलेगा और हाइड स्टेटस बार। उसके बाद स्टेटस बार के अंदर आपको डबल टैप टू स्लीप का ऑप्शन देखने को मिलता है। क्विक सेटिंग के अंदर आपको देखने को मिलता है डिसेबल सेंसिटिव क्यू स्टाइल्स, और यहाँ पे क्यू स्टाइल्स का लेआउट आप बदल सकते हो, जो कि आप देख रहे हो कुछ इस तरीके से मैंने चेंज कर रखा है। तो इसे आपको जैसा चाहिए वैसा आप कर सकते हो। क्लासिक पे कुछ इस तरीके से छोटा छोटा हो जाता है, तो ये पसंद है तो आप ये कर लो। उसके बाद एक और आपको मिलता है आउटलाइन का, जो कि मैं अभी यूज कर रहा था। और उसके बाद ये है जो आपका थोड़ा डिफरेंट टाइप का लुक दिखाई देता है, तो जैसा चाहते हो वैसा आप क्यू एस रख सकते हो, ये आपके ऊपर डिपेंड करने वाला है। उसके बाद आपको मिलता है यहाँ पे जेस्चर, जहाँ पे मैंने आपको अबाउट में शो कर दिया। मिसलेनियस में disable power menu on lock screen, जो कि सिक्योरिटी में हेल्पफुल होने वाला है। एडवांस बूट मेनू वगैरह आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा, जो कि काफ़ी अच्छा लगा और इतने ही कस्टमाइजेशन अभी मिल जाते हैं। ऑलवेज ऑन हमारा वर्किंग है, लेकिन यहाँ पे आपका जो ऑटो ब्राइटनेस है ये भी काम कर जाता है। और यहाँ पे Android 13 का ये जो ना कंट्रोल फ्रॉम लॉक स्क्रीन ये भी मिलता है, जहाँ जहाँ पे आप स्मार्ट डिवाइसेज वगैरह कंट्रोल कर पाओगे। नाइट लाइट वगैरह हमारा वर्किंग है और साथ साथ यहाँ पे डिवाइस का वही आपको फॉन्ट वगैरह छोटा बड़ा करना और रिसेट करने का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। बाकी आप यहाँ पे मिनिमम मैक्सिमम सेट कर सकते हो 60 और 120 ही, टैप टू बैकअप और एम्बिएंट के अंदर आपको वही ऑलवेज ऑन वगैरह देखने को मिलेगा। पर ऐप रिफ्रेश रेट दिया गया है, लेकिन वही डिफॉल्ट 60 और 120 का ही ऑप्शन आपको यहाँ पे दिखाई देता है। हायर ब्राइटनेस के अंदर आपको देखने को मिलता है एच बी एम, जो कि फुल ब्राइटनेस कर देगा और ये ऑटो एडवाइस यानी सिचुएशन के हिसाब से ब्राइटनेस को करता है कम ज़्यादा, तो ये भी अच्छा ऑप्शन है ताकि आपको आउटडोर में ज़्यादा दिक्कतें ना आए। तो ये चीज़ मुझे काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे परफेक्ट लगा है। बाकी यहाँ पे जियो का सिम वगैरह काम कर रहा है, वोल्टी काम कर रहा है और डॉल्बी का साउंड इफेक्ट दिया गया है अलग से, तो मी का साउंड इफेक्ट तो है ही, लेकिन डॉल्बी का भी मिल जाता है, तो म्यूजिक से रिलेटेड आपको शिकायत नहीं होने वाली। लेकिन यहाँ पे कॉलिंग आपको गूगल वाला ही मिलता है, तो कॉल रिकॉर्डिंग वगैरह का आपको वही अनाउंसमेंट मिलेगा। बाकी यहाँ पे आप देख सकते हो ये है हमारा गूगल का डिस्कवर ऑप्शन, जो कि आपका काम करता है, कोई दिक्कत नहीं आता। और साथ ही साथ यहाँ पे आपको रिकॉर्डर भी मिल जाता है जो कि वर्किंग है। Android 13 के एडिट पे आते हैं तो यहाँ पे वही स्कैनर वगैरह ऑप्शन मिल जाएगा, डॉल्बी का, साउंड एम्पलीफाइंग का और रिफ्रेश रेट वगैरह के ऑप्शंस मिल जाते हैं, जो कि आप यूज करते हो तो बाहर निकाल सकते हो, अदरवाइज अंदर ही रहने दो। अब आते हैं इसके परफॉर्मेंस टेस्ट रिजल्ट के ऊपर, ठीक है। तो ये है हमारा फर्स्ट टाइम का गीकबेंच का रिजल्ट, जो कि ओवरऑल ठीक ठाक है।
उसके बाद यहाँ पे एल वन का सपोर्ट मिलता है और ये ठीक ठाक इसलिए क्योंकि ये पहला अपडेट है मी से कंपेयर करोगे तो काफ़ी डाउन है अभी फिलहाल के लिए। डिवाइस सर्टिफाइड है तो बैंकिंग ऐप आप यहाँ पे यूज कर पाओगे। पिक्सल वाला स्टोरेज मिलता है यानी अनलिमिटेड फोटो स्टोरेज है। साथ साथ यहाँ पे अन टू काफ़ी अच्छा देखने को मिला, जो कि मुझे उम्मीद था कि काफ़ी कम आएगा, लेकिन हाँ फिर भी ठीक है, बट मी वैसे तो डाउन ही है। सी पी यू टोटल हंड्रेड पे डालने के बाद काफ़ी थ्रोटलिंग देखने को मिल जाता है और यहाँ पे आप मैक्स एवरेज मिनिमम भी देख पाओगे। लेकिन जैसे इसका मैं प्रोफाइल यूज करता हूँ, मैक्स एवरेज और मिनिमम काफ़ी अच्छा खासा आता है और टोटल 88 का रिजल्ट मिलता है, जो कि ये भी परफेक्ट है। बैटरी ड्रॉप की बात करें वो भी स्टैंड बाई में, तो यहाँ पे आपको मिलता है 50 के बाद डायरेक्ट यहाँ पे 48, यानी 2% का बैटरी ड्रॉप हुआ है, जो कि ये भी नॉर्मल है, कोई ज़्यादा नहीं लगा मुझे। और यहाँ पे फिर से मैंने ट्राई किया गीकबेंच को, तो ज़्यादा इंप्रूवमेंट नहीं आया, हल्का फुल्का ही है। तो इसी तरीके से आपको रिजल्ट मिलेगा। बाकी एक वही कॉल अनाउंसमेंट वाला आपको देखने को मिल जाता है, जैसे कि मैंने आपको यहाँ पे बताया था। वॉल्यूम रॉकर्स की बात करें तो कुछ इस तरीके से आपको वॉल्यूम रॉकर्स वगैरह देखने को मिल जाता है। साइलेंट का ऑप्शन इस बार इससे नीचे दिया गया है, जबकि बाकी में थोड़ा ऊपर रहता है। और जब भी हम कोई भी म्यूजिक प्लेयर प्ले करते हैं तो उसका तो एनिमेशन आपको पता ही है कि कैसा हमें देखने को मिलता है हमारे क्यू एस पे और लॉक स्क्रीन पे। फिर भी मैं आपको यहाँ पे जो दिखा देता हूँ। तो यहाँ पे आप देख सकते हो जब भी मैं म्यूजिक को आगे ले जाऊँगा तो इसके पीछे का जो है वेब टाइप का एनिमेशन दिखाई देगा और ये सेम चीज़ आपको लॉक स्क्रीन पर भी देखने को मिल जाती है, जो कि मुझे काफ़ी अच्छा लगा। और पूरा का पूरा एल्बम आर्ट भी आपको देखने को मिलता है लॉक स्क्रीन के ऊपर, जो कि काफ़ी मज़ेदार है। बाकी टैब स्लाइडिंग पे आपको हैप्टिक मिल जाता है, जो कि मुझे काफ़ी अच्छा लगा। बाकी आपको यहाँ पे सर्च बार यूनिवर्सल वाला देखने को मिल जाएगा और साथ ही साथ जैसा कि आपको पता है कि फोटो आप कॉपी कर सकते हो, टेक्स्ट कॉपी करके एडिट कर सकते हो, वो सारे फीचर्स आपको यहाँ पे देखने को मिल जाते हैं, जिनमें कोई भी दिक्कत नहीं आता। यहाँ से भी आप प्रोफाइल चेंज कर पाओगे और जो भी बैकग्राउंड ऐप रन कर रहे हैं उसे डिसोल्व कर सकते हो, ताकि आपका रैम इंप्रूव हो सके, बैटरी इंप्रूव हो सके और इंटरनेट डेटा भी ज़्यादा खर्च ना हो। तो ये सारी चीज़ आपको यहाँ पे दिखाई देती है। और रही बात इसका बूट एनिमेशन कैसा है, तो वो भी आपको डिफरेंट देखने को मिल जाता है। तो चलिए उसके ऊपर भी एक नज़र डाल लेते हैं। और भाई आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो प्लीज़ लाइक करिएगा और मेरे सेकंड चैनल को भी सब्सक्राइब, ताकि वहाँ पे भी वीडियो मैं दूँ Mi 11x का और पोको एफ फोर का, तो आपको नोटिफिकेशन मिल सके। तो यहाँ पे आप देख सकते हो बूट एनिमेशन थोड़ा सा आपको पहले जैसा ही करीब करीब देखने को मिल जाता है, बट ओवरऑल काफ़ी अच्छा एनिमेशन दिखाई देता है। और इंस्टॉलेशन प्रॉपर गाइड वही पहले वाला ही होने वाला है, बट मैं एक वीडियो दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में जिसे फॉलो करके आप इसे इंस्टॉल कर पाओगे। और मेरी अगर रिकमेंडेशन मानो कि इसे यूज करना चाहिए नहीं, तो नॉर्मल बेसिक यूज के लिए सही है, बट हार्डकोर गेमिंग वगैरह और बाकी सब चीज़ें करते हो तो अभी मैं कहूँगा कि वेट कर सकते हो। लेकिन हाँ, ऐसे नॉर्मली यूज में कोई आपको खास दिक्कत नहीं आने वाला, ओवरऑल काफ़ी हद तक यूजेबल ये रोम बन जाता है। तो बस आज के लिए इतना ही था, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। टाटा, बाय बाय।